सजा सुनाते जज ने सलमान से बोले, लोग तुम्हें फॉलो करते हैं, तुमने मजे के लिए शिकार किया। कांकाणी काले हिरण शिकार मामले में बॉलीवुड अभिनेता सलमान खान को बृहस्पतिवार को जोधपुर की एक अदालत ने पांच साल की सजा सुनाई। मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट देव कुमार खत्री ने सजा सुनाते हुए कहा कि आरोपी एक लोकप्रिय अभिनेता है, जिसे लोग फॉलो करते हैं, लेकिन उसने अपने मजे के लिए शिकार किया। ऐसे में वह सजा में रियायत का हकदार नहीं है। कोर्ट ने कृत्य के साथ ही दस हजार रुपये का जुर्माना भी लगाया। सेशन कोर्ट में जमानत याचिका पर आज सुनवाई होगी। अदालत से जेल पहुंचे सलमान खान को रात में खाने के लिए दाल रोटी दी गई, लेकिन उन्होंने नहीं खाया। अदालत में सलमान को जैसे ही सजा सुनाई गई, उनकी आंखें छलक उठीं। उन्होंने अपने आंसू छिपाने के लिए चश्मा पहन लिया। सलमान की बहन अलवीरा ने उन्हें तुरंत पानी पिलाकर हिम्मत बंधाई। दोनों बहनें सलमान को लगातार दिलासा देती रहीं। इससे पहले जब अदालत ने सैफ, तब्बू, सोनाली, नीलम सहित अन्य आरोपियों को बरी किया, तो सलमान और उनकी दोनों बहनों को थोड़ी राहत की उम्मीद बंधी थी, लेकिन तनाव बरकरार था। इसके बाद अदालत से पांच साल की सजा सुनकर तीनों हताश हो गए। कोर्ट ने कहा कि किसी भी बयान से ये साबित नहीं होता कि सैफ अली खान ने सलमान को हिरणों के शिकार के लिए उकसाया है। वह सिर्फ जिप्सी में आगे बैठे थे। साथ ही यह भी साबित नहीं हुआ कि सोनाली, नीलम, तब्बू और दुष्यंत सिंह भी अपराध में शामिल थे। लिहाजा इन्हें संदेह का लाभ देते हुए बरी किया जाता है। देव कुमार खत्री, मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट, जोधपुर ने कहा, मुलजिम अभिनेता है और उनका आम जन अनुसरण करते हैं। ये जानते हुए भी अभियुक्त ने बेजुबान दो काले हिरणों का गोली मारकर शिकार किया। वर्तमान में वन्य जीवों के अवैध शिकार की बढ़ रही घटनाओं के मद्देनजर अभियुक्त ने जो कृत्य किया है, उससे वह कोई लाभ प्राप्त करने का अधिकारी नहीं पाया जाता है।